सिल्वर फ्लेगमेंट जिसे हम लोग बेकार समस्ते थे पर अब से वो मिलने वाला है यूसी के भाव में कल हमें गेम के अंदर देखने को मिला नियू सिजन सीटू एस फोर एंड पिछले सिजन जो लोग रैंक पुश किये थे सिल्वर फ्लेगमेंट के लिए चाहे वो लोग एस डॉमिनिटर गये एस मास्टर गये या फिर कॉंकरर गये थे पर नियू सिजन रिसेट होने के बाद उनको सिल्वर फ्लेगमेंट यहीं मिला तो काफी सारे मुझे कमेंट देखने को मिले कि भैई सिल्वर फ्लेगमेंट गाइब हो जब कर देना तो गेम के बैस distinct के अंधर बेसि कली सिल्वर फ्लेगमेंट को और भी जादा वे тобं वैलवेबल बनना जारहे अगर आप जाते हो Season Section के अंदर तो जो हम लोग rank push करके पहले Silver Flagment collect करते थे अब से आपको Silver Flagment के जगा यहाँ पर Season Token देखने को मिलेगा अगर आप Crown के अंदर finish करते हो तो आपको 800 Season Token देखने को मिलेगा अगर आप Ace के अंदर finish करते हो चाहिए हो आप Ace Master करते हो फाहरशन कि ढोकेंदख सबसे आपको जाना है यहाँ पर सेख्शन के अंदर नुकर मैं तो इस आफीट के इसमें की रिफ्रेसिल नहीं है बाकि जो पुराने सेख्शन के आउटफीट है डियोयां के अंदर वह inexेंगा मिल रहे हैं and मेरे पास यह सारे का सारे reward है and पिछले बार भी मैंने यहाँ पर जो AG currency है and यहाँ पर जो silver flagment है इसको ही collect किया था तो अगर आप देखते 1000 type यहाँ से आप silver flagment redeem कर सकते हो and एक season token से आपको 2 silver flagment मिलने वाल है तो all total आपको 2000 silver flagment यही से मिलने वाल है and कल यह reference नहीं होता जिसके कारण काफी लोग आपको बताया होंगे कि अब से आपको नहीं मिलेगा silver flagment पर ऐसा नहीं है हर एक season आपको यह swap reference होता हुआ देखने को मिलेगा and आपको यहाँ से silver fragment मिलने वाल है तो यहाँ पर मैं सबसे पहले 2000 silver flagment कलेट कर लेता हूँ तो यहाँ पर फटाफट कलेट करते है अगर तो यहाँ पर मैंने all total 2000 silver flagment कलेट कल लिया and यहाँ पर आप AG करंसे भी कलेट कर सकते हो and यहाँ पर एक करके इसका value and patch करके आपको AG currency मिले बाला है तो इसको भी मैं यहाँ पर collect कर लेता हूँ तो यहाँ पर मैंने all total 1500 AG currency भी collect कर लिया तो 2000 यहाँ पर silver flagment भी मुझे मिल गया है and 1500 AG currency भी मुझे मिल गया है तो इस type से भी आप silver flagment AG currency ले सकते हो BGMI के अंदर सबसे पहला अगर आपको silver flagment collect करना है क्योंकि season से तो हटा दिया गया है तो आपको season token का use करते हुए redeem section के अंदर इसको collect करना पड़ेगा and 2000 आपको silver flagment मिलेगा एक season के अंदर अगर आप silver flagment देके premium crate coupon scrap या classic crate coupon scrap खरीचते हो तो मैं recommend करूँगा कि silver flagment को जमा करो and सिब scrap को ही purchase करने के लिए उसको use करो silver flagment से कोई outfit या gun के skin को अभी मत लो अगर आपको crate opening करना है तो आप सिब scrap ही purchase करो silver flagment से तो कहा कहा और आपको silver flagment देखने को मिलेगा तो सबसे जो popular जगा है अगर आप जाते हो crate के अंदर तो चाहे आप premium crate open करो या classic crate open करो या supply crate open करो आपको silver flagment देखने को मिलता ही है हरे crate के अंदर तो यहाँ से काफी सारे silver flagment के कमाई आपका हो जाएगा जिससे आप फिर से scrap purchase करोगे फिर से crate opening करोगा और फिर से आपको silver flagment मिलेगा अरे बाप रे ये तो धोती खोल रहा है अब soldier crate भी open कर सकते हो soldier crate open करने से आपको silver flagment मिलने का chances है क्योंकि नीचे का साइब देख सकते हो 10 और 5 करके silver flagment या पर दिया गया है तो अगर आप soldier crate open करते हो chances रहेगा कि आपको silver flagment मिल जाए जैसे मैंने बताए अगर आपके वास कोई 2 outfit है तो उसको dismantle करके भी आप silver flagment ले सकते हो देख सकते हो यहापर मैं dismantle कर दिया और मुझे यहापर मिल जाते 15 silver flagment और एक तरीका जो मैंने काफी पहले आपको बताया था अगर आपने देखा होगा simply आपको जाना है clan shop के अंदर और यहापर जो clan के outfit होता है इसको आपको purchase कर लेना है इसको purchase कर ली आपने और इसको आप 2-3 बर purchase अगर कर लेते हो तो इससे भी आपको काफी सारे silver flagment मिल ले वाले देख से तो 60 silver flagment मिल जाता है इससे जाके आपको दूसरा outfit shop के अंदर देखने को मिलेगा और उस outfit को फिर से ले सकते हो और तब जाके आपको और 60 silver flagment मिल जाएंगे और एक तरीका है silver flagment collect करने का वो है event section event section के अंदर भी काफी बार हमें silver flagment का event देखने को मिलता है कुछ इस टाइप का event देखने को मिलता कि कुछ material देखने का आप silver flagment redeem कर सकते हो तो वहाँ से आपको silver flagment redeem करना है और जितनों से अभी आपको silver flagment को जमा करना है क्योंकि अगर आप crate open करना चाते हो हमेसा तो आपको silver flagment जमा करके ही उसको use करना पड़ेगा वीडियो अगर एलफुल लगा है अपने दोस्तों को से share जरूर करना चैनल पर पहली बार आए हो सब्सक्राइब करके बेल एकन प्रेस करके all notification जरूर से on कर देना एक दिन बाद भाई premium crate आने वाला है तो अगर अभी तक premium crate links के ओपर मेरे वीडियो नहीं देखा है तो लिफट जाला वीडियो क्लिक करके आप देख सकते हो